अस्सलाम वालेकुम and welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। शुक्र अल्लाह का हम भी बिल्कुल ठीक ठाक हैं। तो आज मैंने सुबह सुबह जो है ना वो खिचड़ी बना ली थी क्योंकि मेरा पेट जो है ना वो बहुत ख़राब हो गया था मेडिसिन खाने की वजह से, क्योंकि दाढ़ की मेडिसिन खा रही थी ना तो उस वजह से हो गया। तो डॉक्टर ने हालांकि पहले भी बताया था कि ये होगा आपके साथ <laughs> क्योंकि वो मसला हुआ हुआ है ना दाढ़ में लीकेज का, तो वो काफ़ी हैवी मेडिसिन है जिसकी वजह से ना मेरी इतनी बुरी हालत हो गई। खैर तो अभी ना मैंने मैदा मंगवाया हुआ था तो ये रखा ही नहीं था छान के फ्रिज में, काफ़ी दिन का ही बाहर पड़ा हुआ था, टाइम ही नहीं मिला मुझे ना रखने का। मैं बेसन और मैदा ना घर में मंगवा के ही रखती हूँ फ्रिज के अंदर, और कभी भी इनकी ज़रूरत पड़ जाती है तो यहाँ पे मैं ना छान रही थी, क्योंकि छान के फ्रिज में पड़ा होना तो फिर ये होता है कि जब भी ज़रूरत पड़े आप आराम से निकाल के यूज़ कर सकते हैं। तो थोड़ा सा नीचे गिर गया था। खैर तो मैंने आज आप लोगों का ना बहुत बहुत शुक्रिया अदा करना था। आप लोगों ने कल वाली वीडियो पे बहुत अच्छे अच्छे कमेंट्स किए और अबीहा को बहुत सारा प्यार और मुझे भी बहुत अप्रिशिएट किया आप लोगों ने, तो बहुत बहुत शुक्रिया इसके लिए। आप लोग इतने अच्छे कमेंट्स करते हैं, सारी बहनें बहुत अच्छी हैं और बहुत ज़्यादा अप्रिशिएट करती हैं, तो मुझे सच में बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलती है आप लोगों के इन्हीं कमेंट्स से। तो अच्छे अच्छे कमेंट्स करती रहा करें। और FACEBOOK पे जो मेरी ख़ास तौर पर बहनें हैं वो भी बहुत अच्छा अप्रिशिएट करती हैं और बहुत अच्छे अच्छे कमेंट्स करती हैं, तो आप लोगों का भी बहुत बहुत शुक्रिया। तो खैर यहाँ पे मैं ना ब्रेड के कटलेट बना रही थी लंच बॉक्स के लिए, ये बना के बच्चों को दे सकते हैं या चाय वगैरह के लिए ना आप यूज़ कर सकते हैं। तो मैं बना रही थी कि अक्सर मेहमान आ जाते हैं तो चाय के साथ ये सर्व बंदा कर देता है, या फिर अबीहा की टीचर आती हैं, कारी साहब भी आते हैं, तो मैं उनको चाय सर्व करती हूँ ना, तो साथ थोड़े बहुत स्नैक्स भी मैंने कहा होने चाहिए, ऐसे अच्छा नहीं लगता खाली चाय बंदा रख दे। तो अभी मैं बना रही थी ब्रेड और आलू के ये कटलेट, ये बहुत अच्छे और मज़े के बनते हैं। तो इसके लिए मैंने ना तीन ब्रेड के स्लाइस लिए थे, इनको ना छोटा छोटा चूरा सा कर लेंगे, बारीक बारीक सा काट के ना, तो हमने इसको दही के अंदर ना सोक कर देना थोड़ी देर के लिए। थ्री टेबल स्पून मैंने यहाँ पे दही इसके अंदर डाल के ना बस इसको सोक करके रख दिया था। अभी थोड़ी देर, देर में ना ये सारी ब्रेड जो है ना वो दही के अंदर ना अच्छे से जज्ब हो जाएगी और लगेगा ही नहीं कि इसमें दही शामिल किया है, वो बिल्कुल आ, उसका बैटर सा बन जाएगा ब्रेड का। तो फिर मैंने आलू भी यहाँ पे मैश कर लिए थे और आलूओं को मैश करने के बाद तो ये ब्रेड का जो मिक्सचर था ना ये फूल गया था, मतलब ब्रेड इसमें अब्जॉर्ब हो गई थी और ये देखिए बैटर सा बन गया था। अब हम इसमें ना मिक्स कर देंगे आलूओं के अंदर इसको बहुत अच्छे तरीके से। ये बहुत बहुत ही डिलीशियस बनते हैं, आप ट्राई ज़रूर करना, आपको बहुत पसंद आएंगे। तो बस इसको अच्छे तरीके से मिक्स करने के बाद मैंने इसमें ले लिया था थोड़ी सी शिमला मिर्च डाल दी थी, ये मेरे पास फ्रोज़न थी, अभी फ्रेश नहीं थी, फिर मैंने यही डाल दी। तो अगर आपके पास फ्रेश है तो आप फ्रेश भी डाल दें। थोड़ी सी गाजर बारीक कट की हुई, बारीक बारीक कट की हुई चीज़ें डालनी है। प्याज थोड़ा सा और इसके अलावा ये हरी मिर्च और कॉर्नफ्लोर। कॉर्नफ्लोर के दो टेबल स्पून डालने हैं और साथ में एक चम्मच ब्रेड क्रम्स का भी डाल लें। अगर आप ब्रेड क्रम्स नहीं हैं तो आप बेशक स्किप कर दें। फिर हस्बे ज़ायका नमक वन टीस्पून, वन टीस्पून लाल मिर्च का पाउडर, वन टीस्पून ज़ीरा पाउडर, वन टीस्पून धनिया पाउडर और वन टीस्पून ही चाट मसाला इसमें ऐड करेंगे और इसको ना हाथों की मदद से अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। लेकिन अगर आप चाहते हैं ना कि ज़्यादा मज़े की, ज़्यादा अच्छी बने और बच्चों को भी आप देना चाहते हैं तो फिर आप इसमें ना चीज़ भी थोड़ी सी डाल लें अगर आपके पास पड़ी है। ये चेडर चीज़ है, आई थिंक ये थ्री फिफ्टी की मिलती है या फोर हंड्रेड की, मुझे अब एग्जैक्ट याद नहीं है, मैं देखा नहीं, इसकी प्राइस नहीं देखी। तो फिर मैंने इसके अंदर ना एक टेबल स्पून मैदा भी शामिल कर दिया। आप लोग सोच रहे होंगे कि मैंने फ्रोज़न वेजिटेबल्स ऐड किए हैं तो पानी छोड़ देगा, ऐसा कुछ भी नहीं हुआ था क्योंकि ब्रेड इसमें शामिल थी ना तो ब्रेड ने सोक कर लिया था। तो ये देखिए इसको इसको मैंने अच्छे से मिक्स किया तो ये बड़ा अच्छा बैटर बन गया था। फिर हाथों को ऑयल या पानी लगा के ना आप इसके कटलेट बना ले तो ये बहुत अच्छे तरीके से कटलेट बन गया था, बिल्कुल भी पानी नहीं छूटा था। तो आप वेजिटेबल्स फ्रेश यूज़ कीजिएगा तो बहुत अच्छी बनेंगी। खैर यहाँ पे सफाई शफाई का काम हो रहा है, अभी ये मेरी हेल्पर भी आ चुकी थी। तो ये मैंने मंगवाया था फूल झाड़ू। अक्सर आप लोगों के ना कमेंट्स आते हैं कि आप कौन सा झाड़ू यूज़ करती हैं, तो ये मैंने ना अभी न्यू मंगवाया है, ये ख़राब हो गए हुए थे फूल झाड़ू भी और वाइपर भी। तो ये सेवन हंड्रेड की दोनों चीज़ें आई हैं, फोर हंड्रेड का ये वाइपर और थ्री हंड्रेड का ये फूल झाड़ू आया। किसी भी करियाना स्टोर से मिल जाता है। आप पूछ रहे थे ना ये कहाँ से मिलेगा, कुछ कमेंट्स आए थे मुझे पिछले व्लॉग में। तो यहाँ पे फिर मैंने चुटकी बजा के टमाटरों को जल्दी जल्दी से कट कर लिया क्योंकि मैं यहाँ पे मज़ेदार सी सबकी फेवरेट चीज़ जो है ना वो बना रही हूँ। गेस करें क्या हो सकती है। तो फिर उसके बाद मैंने यहाँ पे अपने बॉक्सेस जो है ना ये आज वॉश करवाए थे। ये जो छोटे छोटे बॉक्सेस मैंने ये हंड्रेड रुपीज़ का मिला था मुझे, तीन चार माह हो गए हैं, बल्कि ज़्यादा ही हो गया है। तो अब ये इतने महंगे हो गए हैं कि अब ये वन नाइन्टी का मिल रहा है, चार पाँच महीनों में इतनी प्राइस इसकी बढ़ गई है। तो ये मैंने क्यूट से जार दो रखे हुए हैं, एक में मैं शक्कर डाल के रखती हूँ और एक में मैं चीनी डाल के रखती हूँ क्योंकि घर में अक्सर चीनी और शक्कर यूज़ होती हैं। शक्कर मैं चाय में यूज़ करती हूँ और हस्बैंड जो है वो ज़्यादातर चीनी वो यूज़ करते हैं दही वगैरह में, लेकिन मैं उनको कहती रहती हूँ कि आप भी शक्कर यूज़ करें, उनको पसंद ही नहीं है, कहते ये अच्छी वाली नहीं है। तो ये देखिए कितने क्यूट से जा रहे हैं, ये नक्शबंदी से मैंने <laughs> लिए थे। फिर उसके बाद मैंने अभी आके ये जो कल हम टॉयज़ लेकर आए थे ना ये भी वॉश करवा लिए थे क्योंकि जम्स वगैरह लगे होते हैं तो मैंने कहा इनको भी कर लेते हैं। फिर उसके बाद मैंने दोबारा से चुटकी बजा के प्याज़ों को यहाँ पे छीला और एक एक चुटकी से तो काम ही नहीं हो रहा था, फिर दो दो बजानी पड़ी तो प्याज कट हुए हैं। <laughs> खैर तो यहाँ पे मैं आप सबकी फेवरेट चीज़ बना रही हूँ, वो क्या हो सकती है गेस करें आप लोग, बिरयानी। तो यहाँ पे मैंने प्याज भी कट कर लिए हैं ज़्यादा सारे और टमाटर भी कट कर लिए हैं बिरयानी के लिए। और इसके अलावा मैं बना रही हूँ पालक भी।
क्योंकि मैंने परसों पालक मैंने ली थी ना तो मैंने पकाई नहीं, उसको मैंने बना के ना अच्छी तरह साफ़ करके का, काट के फ्रिज में शॉपर लॉक करके ना अच्छे से उसकी गिरा लगा के ना रख दिया था। तो आज मैंने कहा पका लेती हूँ। तो अभी मैंने प्याज यहाँ पे लाइट से पिंक कर लिया था, फिर उसके बाद टमाटर शामिल कर दिए। ये पालक की मैं आपको बता रही हूँ ना, पालक मैं बना रही हूँ। उसके बाद मैंने दही भी इसमें शामिल कर दिया, क्योंकि दही घर का होता है ना तो मैं हांडी के अंदर ना दही भी डाल ही देती हूँ। इससे बड़ा अच्छा ग्रेवी सी बन जाती है और टेक्सचर भी अच्छा आ जाता है इसका ना, मज़े का लगता है। किसी भी सालन में ना मैं दही और टमाटर दोनों ऐड कर देती हूँ। साथ में लहसुन अदरक का पेस्ट, कुटी हुई लाल मिर्च, पीसी हुई लाल मिर्च, नमक, ज़ीरा धनिया पाउडर, गरम मसाला ख़त्म हुआ हुआ है तो वो आज इंशाल्लाह मंगवा के ना उसको भी ग्राइंड करके रखती हूँ, क्योंकि गरम मसाला मैं साबुत लेके ना फिर ही उसको ग्राइंड खुद ही करती हूँ। पाउडर नहीं मैं मंगवाती, क्योंकि पाउडर जो होता है ना वो फ्रेश नहीं होता, उसमें पता नहीं उन्होंने क्या क्या डाला होता है। उसके बाद मसाले को भून लिया, फिर मैंने इसमें आलू शामिल कर दिए। आलूओं को पहले भून लेंगे, फिर इसमें पालक पालक शामिल करेंगे। और पालक धोने की ना एक ज़बरदस्त ट्रिक मैं बताती हूँ। मेरी अम्मी कहती होती थी कि पालक को ना सबसे पहले पानी से ना तीन चार दफ़ा वॉश किया करो, क्योंकि ये बहुत मट्टी होती है इसके अंदर। सिर्फ अब हमने पानी ज़्यादा सारा डाल के ना फिर पानी से ही निकाल के दूसरे बर्तन में डाल लिया, फिर पानी से निकाल के दोबारा से पहले वाले बर्तन में डाले, और जब हमने हांडी में डालेंगे ना तब उसको ऐसे पानी से ही निकाल के ना हांडी में डालें निचोड़ के, ऐसा नहीं कि पहले उसको रख ले निकाल के। इस तरह ये होता है कि जितनी भी मट्टी वगैरह होती है ना वो निकल जाती है। तो बिरयानी के लिए जो मैंने चिकन रखा हुआ था ना वो मुझे ज़्यादा लग रहा था, तो फिर मैंने ना वो किया, मैंने पालक में पालक जो aloo palak बना रही थी उसके अंदर फिर मैंने थोड़े से पीसेस डाल दिए थे भून के, फिर मैंने पालक इसमें शामिल कर दी। पालक ज़्यादा हो ना तो बस इसको डालने के बाद ना आप कवर कर दें, फिर पाँच मिनट के बाद पालक दोबारा वापस डालें। और दूसरी साइड पे बिरयानी भी बन रही है और यहाँ पे बिरयानी कंप्लीट हो चुकी है। <laughs> इसकी रेसिपी आपको मेरे Cooking Channel पे आएगी, यहाँ पे नहीं मैं शेयर कर रही। आज मैंने छोटा सा ही व्लॉग बनाया था क्योंकि मेरी तबीयत भी ठीक नहीं थी। फिर वो जो मैंने कटलेट बनाए थे ना, इनको ना आप जिप लॉक बैग में भी डाल के रख सकते हैं, क्योंकि ये ब्रेड ब्रेड और आलू के बने हैं तो ये ख़राब नहीं होगा और पानी भी नहीं छूटेगा। मैं आपको ना फ्राई करके भी दिखाऊंगी इंशाल्लाह नेक्स्ट व्लॉग में कि इनका पानी नहीं छूटेगा। ये गर्म ऑयल में ना ये अच्छे से फ्राई हो जाएंगे, तेज़ गर्म ऑयल में आप इसको आराम से फ्राई कर सकते हैं। बस यही था आज का छोटा सा व्लॉग, उम्मीद करती हूँ आपको पसंद आया होगा। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। इंशाल्लाह नेक्स्ट व्लॉग के साथ मुलाकात होगी। अपना बहुत बहुत सा ख्याल रखिएगा और मुझे दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।